नमस्कार दोस्तो स्वागरे अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका जो यहाँ पर यूट्यूब एप्लिकेशन है ठीक है वो होट्सपोत पर काम नहीं कर रहे तो कैसे आप करके सामने आ रहे ठीक है क्योंकि यहाँ पर जो होट्सपोत का प्रॉब्लम है वो इसलिए क्योंकि दोस्तो आज कल में यूज़स काफी ज्यादा हाई है यूट्यूब वेगरे यूज़ करने के लिए तो उसके वज़़ए से करते हैं यूट्यूब को यूज़ करने के लिए तो उस वक्त दोस्तो क्या हो जाता है यूट्यूब काम करना बन कर देता है होट्सपोर्ट के साथ ठीक है तो क्या होता है कैसे प्रॉब्लम सॉल्फ करना है आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉलिशन देने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें यह आप उनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंग मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चले दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पर करना किया होगा अगर आपका जो प्रॉब्लम आ रहा है ठीक है योट्यूब जो है होट्सपोर्ट में काम नहीं कर रह उसके बाद उसके होट्सपोर्ट में जाके आप इसको चेक करिएगा ठीक है यहाँ पर आप देख सकते डेटा लिमिट पर यूज इसको चेक कीजिए यह यहाँ पर डेटा लिमिट सेट किया हुआ है तो आपको वो डेटा लिमिट आनलिमिटेट या फिर बनी कर देना है उसके बाद दोस्तों आपका issue आपने आप fix हो जागा क्योंकि दोस्तों कही लोग data limit set कर देते हैं उसके वज़े से जब data limits reach हो जाते हैं तो automatic जो है off हो जाते हैं उनका net connection ठीक है उसके वज़े से आपको problem आजाते हैं और सारी साथ उस hospital वाले device पर जाके आप net connection को भी check करें यदि उसके net connection off है तो भी issue हो सकते हैं ठीक है तो आप यह सब एक बार जाके check जरू करें device को restart करके आप hotspot को reconnect भी करके देख लीजिए उससे आपका काम बन जाएगा यदि इससे problem solve हो जाते हैं तो आच्छी बाद है यदि इसके बाद भी problem solve नहीं होते हैं तो दोस्तों आप अपने YouTube को एक बार update करके देखिए क्योंकि दोस्तों कई बार होता कि अपडेट करने के बाद problem solve हो जाते हैं ठीक है बाई एनी चांस दुबारा से फिर भी problem आते हैं तो आप जाएं सेटिंग पर और wi-fi के सेटिंग को reset कीजिए उसके लिए दोस्तों आपको नीचे system management पर जाना है और backup in reset पर जाके reset network setting पर क्लिक करके reset setting पर tap करना है mobile password भर देना है और नीचे आपको reset setting पर क्लिक करना है ठीक है उसके बार आपका network setting reset हो जाएगा फिर भी आपको यह सेटिंग नहीं मिल पा रहा है ठीक है reset network setting तो search setting पर जाके type करें reset आपको मिल जाएगा ठीक है तो यह कर लेने के बाद दोस्तों आप एक बार चेक करके देखें रिकनेक करके देखें आपने wifi hotspot connection को उसके बाद दोस्तों problem solve हो जाना चाहिए लगभग problem solve हो जाते हैं तो आच्छी बात है दुबारा से problem आते हैं तो दोस्तों application and permission पर जाके app manager को open करें यहाँ पर जाके दोस्तों आपको YouTube सर्च करना है और दोस्तों app manager manage app या फिर install app करके option आपको मिल जाएगा ठीक है उसके बार आपको नीचे जाना है यहाँ पर यूट्यूब पर उसके बार फोर्स टॉप करके okay करना है internal storage पर जाके clear data पर क्लिक करके data को clear कर देना है उसके बार permission पर जाना है और सारे permissions allow कर देना है ठीक है तो सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप जो है device को एक बार restart करके दुबारा से reconnect करके देखे आपने इस वीडियो पर बस इतना है यही इसके related में आपको कोई भी problem कोई भी issue है तो दोस्तों आप हमें comment section पर comment करके बाता सकते हैं तो आज के इस वीडियो पर बस इतना है thanks for watching